हलो फ्रेंड्स मैं मेहंद्रा मांटे लैपर्ड आप सभी लोग का स्वागत करता हूं अपने इस गाउं छोटे से गाउं द्यालचक में एक यात्रा खोज खजाने की खोज में एक यात्रा खजाने की खोज के दर्मियान मैं अपने इस गाउं में आया हुआ हूँ वहुत ही खुबसूरत मेरा गाउं है, आप देख सकते हो, हर तरफ हर्याली है, हर्याली चाही हुई है, धान की खेतों में फसस लहलहा रही है, और बहुत ही खुबसूरत है मेरा ये गाउं, छोटा सा गाउं है, बहुत ही खुबसूरती से अपने एक छोटे से जगह पे बसी हुई है, आप देख सकते हो दोस्तों मैं जल्द ही आपके लिए एक वीडियो लेके आऊँगा वो वीडियो होगा एक यात्रा खजाने की खोजकी और मौंटेंस स्किल्स जो मैं आपको जल्द से जल दिखलाऊंगा और उन्हर रहस्मई और रुमांचकारी जगों पे ले जाऊंगा जहां पे संभावना है कि वो खजाना छुपी हुई है प्राचीन काल की और एक ऐसी जगह है मेरे गाउं में मेरे गाउं से ज़स्ट दो किलोमीटर की दूरी पे गाउं का नाम है अहिरा जहां पर हो सकता है कि वो हडपा संस्क्रिती की टिले वगेरे चुपे हुए है उची उची टिले है जो हो सकता है कि हडपा संस्क्रिती की हो या फिर मुगल काल की या फिर मौरे काल की मैं आपको दिखलाऊंगा उस जगह को और जल्द ही आपको रहस्या रोमान से एक एपिसोड भी दिखलाओंगा जिसमें कैसे खजाने की खोज की जाती है और माउंटेन से रिलेटेड हर वो टॉपिक को दिखलाओंगा देख सकते हो मेरे पीछे मेरे गाओं है मैं अभी अपने खेतों में आया हुआ हूँ धान की फसल्स को देखने देख सकते हो क्या न जा रहा है दोस्तो देख सकते हो मेरे पीछे एक छोटी सी नहर है जो अभी सुखी हुई है बारिस की दिनों में ये पानी से भरी हुई रहती है और ओके दोस्तो धन्यवाद मैं जल्द ही आपको दिखलाओंगा आईए चलते हैं गाओं की ओर खुबसूरत गाओं की ओर इन फसल्स को देखते हुए धन्यवाद दोस्तो आप लोग मेरे वीडियो का इंतिजार करें जल्द ही आपके लिए लाओंगा वो रहस्म और रोवांचकारी वीडियो जिसका आप लोगों का इंतिजार है और मैंने वादा किया है आप लोगों को दिखलाने के लिए धन्यवाद झाले करता है